Hello friends, welcome to India food and fashion. आज के वीडियो में हम हेयर क्लिप बनाना सीखेंगे। इसके लिए पहले आप कोई कार्डबोर्ड शीट को सर्कल की शेप में कट कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पे एक मिठाई का डब्बा यूज़ किया है। इसको फिनिशिंग देने के बाद मैंने जो बॉटल का ढक्कन था उसको अच्छे से ग्लू से पेस्ट कर दिया है। थोड़ी देर के लिए इसको सूखने दीजिएगा। आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स मैंने अपनी फेवरेट ऊन के कलर को पिक किया और उसके बाद मैंने जो ढक्कन है उसके ऊपर थोड़ा सा ग्लू लगाया और राउंड राउंड सर्कल बना के उनको इसके ऊपर पेस्ट करना शुरू कर दिया। आप इसे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में बना सकते हैं और अब नवरात्रि भी आ रहे हैं तो आप कंजकों को भी दे सकते हैं। प्लस में आपकी बेटी की बर्थडे पार्टी हो तो उसमें भी आप इसे एज अ रिटर्न गिफ्ट दे सकते हैं। इसे पूरा रेडी करने के बाद मैं बाद में इसके बैक में भी जो नीचे का बेस है वहाँ पे भी अच्छे से उनको आ, मैं रैप कर दूँगी। और हेड को और सुंदर बनाने के लिए मैंने जो मेरे पास पर्ल्स थे अलग अलग शेप के उनको यूज़ किया है। आप कुछ भी और यूज़ कर सकते हो जो भी आपके पास हो। आप देख सकते हो मैंने अच्छे से उसको रैप कर दिया है और अब इसकी ब्यूटी को एनहेंस करेंगे। अब लास्ट में हम एलिगेटर क्लिप लगाएँगे, इसके बेस में अच्छे से ग्लू लगा देंगे और वहाँ पे एलिगेटर क्लिप रख देंगे। थोड़ी देर के लिए इसको ड्राई होने के लिए रखेंगे एंड आपकी क्लिप रेडी हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please subscribe my channel and like this video.